कलर्स पर अब Durga Aur Charu नया शो लॉन्च हो रहा है और लॉन्च होते ही इस शो में हमको Generation Leap देखने को मिल सकता है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर इस नए शो को लेकर अब क्या नई डिटेल्स सामने आई हैं। Durga Aur Charu शो बैरिस्टर बाबू का सीजन टू है, जो कि शशि सुमित प्रोडक्शंस बना रहे हैं। इस शो में Durga Aur Charu दो बहनों की कहानी दिखाई जाएगी। दुर्गा का रोल Aura Bhatangar Badoni निभा रही हैं, तो वहीं चारू का रोल Vaishnavi Prajapati निभाती दिखाई देंगी। और खबरें हैं कि शो लॉन्च होते ही Generation Leap लेगा। और खबरें हैं कि शो में एक फीमेल लीड के लिए Actress कनिका मान को अप्रोच किया गया है। कनिका मान अब तक काफ़ी नाम कमा चुकी हैं, जो कि इससे पहले बड़ो बहू और गुड्डन तुमसे ना हो पाएगा जैसे शोज़ का हिस्सा रही। इनको शो में one of the female lead role के लिए अप्रोच किया गया है और मोस्ट प्रोबेबली दुर्गा के रोल के लिए। अगर Durga Aur Charu शो में देखा जाए तो इस शो में फ़िलहाल कोई मेल लीड नहीं है, हालांकि क्रिश चौहान जरूर एक अहम भूमिका में दिखाई देंगे। तो Generation Leap के बाद से शो में हमको मेल लीड्स भी देखने को मिल सकते हैं और दो फीमेल लीड्स भी। आपको बता दें कि Durga Aur Charu शो में आयशा विंधारा, प्रीति आमीन, पूर्वी मिश्रा, वेदा अग्रवाल, ज्योति मुखर्जी, कौशिकी राठौड़, सयंतन बनर्जी, सुदीप सारंगी और चंदन आनंद जैसे स्टार्स भी दिखाई देंगे। तो अब यह देखने वाली बात होगी कि अगर शो Generation Leap लेता है तो शो के लिए कनिका मान फाइनलाइज्ड हो पाती हैं या फिर नहीं। आपके हिसाब से क्या शो को अभी से ही Generation Leap लेना चाहिए या फिर नहीं? अपनी ओपिनियन दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।